हे दोस्तों welcome to our channel Stock Market India. आप अगर चैनल में नया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना फॉर द जेन्युइन इन्फॉर्मेशन और आपका कोई क्वेरीज है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो दोस्तों, आज है थर्टी फर्स्ट ऑफ जनवरी 2021 और आज की डेट में दोस्तों जनवरी का लास्ट डे है, जो कि कल से एक नया महीना यानी फरवरी स्टार्ट होने जा रहा है। तो दोस्तों चलिए इस वीडियो में हम जान लेते हैं कि नेक्स्ट महीने पे कौन कौन सा आईपीओ मार्केट के ऊपर लॉन्च होने जा रहा है, क्योंकि जनवरी में दोस्तों बहुत सारा आईपीओ एक साथ मार्केट के ऊपर आ गया था, लगभग चार आईपीओ। तो दोस्तों फरवरी में भी काफ़ी बहुत सारा आईपीओ मार्केट के ऊपर ओपन होने जा रहा है। टोटल करीबन पाँच आईपीओ, कौन कौन सा आईपीओ है वो भी हम जान लेंगे। और दोस्तों यहाँ पे आपको फिर से पैसा कमाने का मौका भी मिल जाएगा। तो दोस्तों प्लीज़ वीडियो को बिना स्किप किए पूरा अंत तक देखना ताकि आपको अच्छे से समझ आए। तो दोस्तों अगर आपके पास Trading करने के लिए डीमैट अकाउंट नहीं है तो अपस्टॉक जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं, जहां पे आपका ब्रोकरेज फीस ना के बराबर लगता है। लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको सिंपली ये चार चीज़ों को तैयार रखना है, आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, एक कैंसिल चेक एंड आपका सिग्नेचर, और आधे घंटे के अंदर आपका डीमैट अकाउंट बन जाएगा। तो दोस्तों जनवरी की तरह फरवरी की महीना भी होने जा रहा है आईपीओ के लिए बहुत ही बढ़िया एक महीना, और रिटेल निवेशकों को मिल जाएगा फिर से पैसा कमाने का बढ़िया मौका। तो दोस्तों चलिए यहाँ पे हम देख लेते हैं कि इस वीडियो में कि कौन-कौन सा आईपीओ फरवरी में धूम मचाने के लिए आ रहा है। तो दोस्तों सबसे पहले जो आईपीओ फर्स्ट वीक में ही लॉन्च होने जा रहा है मार्केट के ऊपर, वो है एक अलग सेक्टर का, रियल एस्टेट सेक्टर का एक आईपीओ आ रहा है, ब्रोकफील्ड रियाट लिमिटेड। ये आईपीओ के ऊपर मैं कंप्लीट डिटेल्स रिव्यू एक वीडियो में कर चुका हूँ। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा अभी तक तो प्लीज़ जाके देख लेना। मैं इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वो वीडियो का लिंक दे दूंगा। अब बात आती है दोस्तों, बहुत लोगों को ये समझ नहीं आ रहा है कि ये ब्रोकफील्ड रियाट ये आईपीओ में एक लॉट का जो अमाउंट ब्लॉक ब्लॉक्ड होगा आपका इतना बड़ा क्यों है। जनरली अगर देखा जाए कि नॉर्मल आईपीओ में अगर आप कोई भी आईपीओ में एक लॉट अप्लाई करते हो तो उसमें जो अमाउंट रखा जाता है टोटल पंद्रह हज़ार रुपये का। बट ये आईपीओ में दोस्तों अगर आप एक लॉट अप्लाई करते हो तो आपका टोटल जो अमाउंट ब्लॉक्ड होगा वो होगा पचपन हज़ार रुपये। तो बहुत जो लोगों का मतलब एक लॉट दो लॉट अप्लाई करते हैं उनके लिए थोड़ा सा ये मुश्किल हो गया ये आईपीओ में अप्लाई करने के लिए, क्योंकि इसका अमाउंट इतना बड़ा है। तो दोस्तों आपके जानकारी के लिए मैं बता के रखना चाहता हूँ, ये पहली बात नहीं है, ये नया नहीं है। कोई भी रियल एस्टेट सेक्टर का आईपीओ आ रहा है तो उसका जो यहाँ पे एक लॉट का अमाउंट साइज होता है वो पचपन हज़ार रुपये ही होता है, पंद्रह हज़ार रुपये नहीं होता। यानी आप समझ लीजिए कि नॉर्मल आईपीओ में नॉर्मल केस में पंद्रह हज़ार रुपये होता है, बट रियल एस्टेट सेक्टर का अगर कोई आईपीओ आता है उसमें जो अमाउंट रहता है एक लॉट का वो पचपन हज़ार रुपये का ही होता है। ये आईपीओ के ऊपर मैं कंप्लीट रिव्यू भी कर चुका हूँ और इसके और ये आईपीओ में मुझे दोस्तों ये कंपनी का स्पेशली जो फाइनेंशियल पैरामीटर्स है वो मुझे ज़्यादा अच्छा नहीं लगा, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कंपनी का रेवेन्यू ग्रोथ तो आपको एक माइनर ठीक ठाक दिख रहा है, बट कंपनी प्रॉफिटेबल उतना नहीं है और रियल एस्टेट सेक्टर में दोस्तों बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल रहता है। यहाँ पे आप देख सकते हो नेट प्रॉफिट जहाँ पे एक सौ इकसठ करोड़ कमाया था फाइनेंशियल ईयर 18 में, वहीं फाइनेंशियल ईयर 19 में लॉस हो गया, फिर से थोड़ा प्रॉफिट 15 करोड़ का। उसके बाद देखिए इस इस साल तो और ज़्यादा लॉस होगा ही होगा, क्योंकि उसके कारण आप सभी को पता है। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि ये आईपीओ लॉन्ग टर्म के लिए मेरे ख्याल से ठीक नहीं है, बट अगर आप अप्लाई करना चाहते हो, इसका अगर लिस्टिंग एंड ठीक ठाक मिलता है तो आप अप्लाई कर सकते हो। बट इस ये आईपीओ का दोस्तों ब्रोकफील्ड रिएट आईपीओ का अभी तक कोई भी ग्रे मार्केट प्रीमियम एक्टिव नहीं होगा। जब भी होगा मैं आपके साथ वीडियो के थ्रू शेयर कर दूंगा। तो दोस्तों आप चैनल के साथ जरूर जुड़ा रहना कोई भी अपडेट के लिए। तो दोस्तों दूसरा जो आईपीओ फरवरी में धूम मचाने आ रहा है वो है एक रेलवे सेक्टर का IPO, RailTel corporation of India limited. अगर सच बोलूँ तो ये आईपीओ लगभग एक दो महीने पहले ही आने वाला था आईआरएफसी आईपीओ की तरह, बट ये आईपीओ भी कुछ टेक्निकल वजह से थोड़ा लेट हो रहा है, बट फाइनली फरवरी के महीने पे कभी भी मार्केट के ऊपर लॉन्च हो सकता है। दोस्तों रेलवेज का आईपीओ इसके पहले भी हमने देखा कि बहुत बढ़िया रिस्पांस मिला था, बट आईआरसीटी, आईआरएफसी की केस में दोस्तों ऐसा नहीं हुआ। उसका कुछ मेजर रीज़न भी है, क्योंकि सिचुएशन उसका ठीक ठाक नहीं है, क्योंकि सामने यूनियन बजट पेश होने वाला है, तो उसके चलते दोस्तों आईआरएफसी आईपीओ को उतना ज़्यादा सब्सक्रिप्शन भी नहीं देखने को मिला और उसका जो लिस्टिंग वो डिस्काउंट में भी हुआ। बट रेलटेल आईपीओ में दोस्तों ऐसा नहीं होगा, क्योंकि रेलटेल आईपीओ काफ़ी बढ़िया आईपीओ है। अगर फरवरी में आएगा तो यहाँ पे दोस्तों कोई मतलब नेगेटिव चीज़ नहीं है, अभी यूनियन बजट तब तक ख़त्म हो जाएगा मेरे ख्याल से, तो इसके चलते मैं बोल सकता हूँ कि रेलटेल आईपीओ अच्छा खासा आपको सब्सक्रिप्शन देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों रेलटेल आईपीओ करता क्या है ये कंपनी? दोस्तों इंडिया का टोटल जो यहाँ पे आप देख सकते हो पूरा टेली कम्युनिकेशन सर्विस रेलवेज के अंदर प्रोवाइड करते हैं रेलटेल ये कंपनी। अगर इसका फाइनेंशियल पैरामीटर के मैं बात करूँ दोस्तों काफ़ी तगड़ा है, काफ़ी बढ़िया है कंपेयर टू इसके ये फरवरी के फर्स्ट आईपीओ जो आने वाला है ब्रोकफील्ड रियाट आईपीओ, उससे तो काफ़ी बढ़िया है। रेवेन्यू आप देख सकते हो थोड़ा थोड़ा करके ग्रोथ है, ग्रोथ मतलब बहुत ज़्यादा ह्यूज ग्रोथ नहीं है, बट हाँ ग्रोथ ज़रूर है, लॉस मेकिंग कंपनी नहीं है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि 134 करोड़ का प्रॉफिट आया था, उसके बाद फाइनेंशियल ईयर 19 में 135 करोड़ का प्रॉफिट, उसके बाद फाइनेंशियल ईयर 20 में और ज़्यादा ग्रोथ दिखाई दिया, एक सौ इकतालीस, एक सौ इकतालीस रुपये का प्रॉफिट। तो दोस्तों काफ़ी बढ़िया है यहाँ पे कंपनी। तो ये मेरे ख्याल से दोस्तों ये आईपीओ में भी आपको अप्लाई करना ज़रूर चाहिए। ये आईपीओ का जब भी कोई कुछ भी मतलब यहाँ पे लॉन्च डेट अनाउंस हो जाएगा, ऑफिशियली अनाउंस हो जाएगा प्राइस बैंड, तो दोस्तों मैं फटाफट आपके साथ वीडियो के थ्रू शेयर कर दूंगा। तो दोस्तों तीसरा जो आईपीओ फरवरी के महीने पे आ सकते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं पुरानिक बिल्डर्स लिमिटेड, ये भी एक रियल एस्टेट सेक्टर का आईपीओ है दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हो। बट ये आईपीओ के ऊपर कोई भी डिटेल्स अभी तक आ, मतलब अवेलेबल नहीं है, बट हाँ इतना श्योर कि ये आईपीओ भी फरवरी के महीने पे आ रहा है, ठीक है। तो दोस्तों अभी चौथा आईपीओ जो कि सबसे बड़ा आईपीओ होने जा रहा है और बहुत लोगों को ये आईपीओ के ऊपर बहुत ज़्यादा मतलब इंटरेस्ट भी है, बहुत ज़्यादा पेशेंसली वेट भी कर रहा है ये आईपीओ के लिए, क्योंकि ज्वेलरी सेक्टर का सबसे बड़ा आईपीओ लेके आ रहा है एक बहुत पॉपुलर ब्रांड है कल्याण ज्वेलर्स लिमिटेड। दोस्तों ये कंपनी के ऊपर मैं क्या बोलूँ, आप सभी को पता है कि कितना बड़ा कंपनी है। बड़े बड़े ब्रांड एम्बेसडर जैसे कि अमिताभ बच्चन, ऐश्वर्या राय बच्चन, ये सब लोग जुड़ा हुआ है। अगर कंपनी के मैं जो मार्केट कैप्चर की बात करूँ, देख सकते हैं दोस्तों टोटल इंडिया के अंदर 107 शोरूम है। अगर मैं इंडिया के बात बोलूँ, वहाँ पे भी ये कंपनी का बिजनेस है। टोटल 30 शोरूम है, कहाँ पे? मिडिल ईस्ट जैसे जगह पे। दोस्तों कंपनी के ऊपर मैं कोई डिटेल में अभी नहीं बोलना चाहूँगा क्योंकि कंपनी बहुत बड़ा है, लोग जानता है ये कंपनी के ऊपर कल्याण ज्वेलर्स। ये आईपीओ का जब भी डेट अनाउंस हो जाएगा दोस्तों, मैं तुरंत आपके साथ वीडियो के थ्रू शेयर कर दूंगा। और दोस्तों ये आईपीओ भी काफ़ी पहले आने वाला था, नवंबर दिसंबर जनवरी हो गया बट नहीं आया, बट एटलीस्ट यहाँ पे ये फरवरी में आ जाएगा, इतना मैं श्योर के साथ बोल सकता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये कंपनी का फाइनेंशियल पैरामीटर्स कुछ लिखा हुआ है। फाइनेंशियल ईयर 19 में थोड़ा लॉस भी आया था, फाइनेंशियल 18 में लगभग 140 करोड़ का प्रॉफिट किया था, बट फाइनेंशियल 20 में देखिए 142 करोड़ का प्रॉफिट कर दिया, यानी लॉस से सीधा सीधा यहाँ पे प्रॉफिट हो गया। कंपनी का बीच में थोड़ा सा यहाँ पे लॉस भी आया था 19 का, ये भी आपको भूलना नहीं चाहिए। तो फाइनेंशियल पैरामीटर दोस्तों मेरे ख्याल से ठीक ठाक है। तो दोस्तों ये आईपीओ के ऊपर भी हम सभी का नज़र जरूर रहेगा। उसके बाद दोस्तों जो आईपीओ आने जा रहा है वो एक स्मॉल फाइनेंस बैंक की तरफ से आ रहा है, लगभग हज़ार करोड़ का आईपीओ लेके आ रहा है। यहाँ पे आप देखना, ये आईपीओ के ऊपर मैं थोड़ा सा ये कंपनी को और बोलने जाऊंगा, क्योंकि देखिए इसके पहले जो भी स्मॉल फाइनेंस बैंक का आईपीओ आया था, इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक को छोड़ के, क्योंकि उस टाइम पे थोड़ा प्रॉब्लम चल रहा था, आपको पता है कौन सा सिचुएशन पे इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक का आईपीओ मार्केट पर लॉन्च हुआ था, बट कंपनी खराब नहीं था। उसके पहले दोस्तों आपको याद होगा लास्ट ईयर 2019 की दिसंबर में यहाँ पे उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक का आईपीओ आया था और बढ़िया रिस्पांस मिला था, 170 गुना के ऊपर उसका सब्सक्रिप्शन देखने को मिला था। उसके पहले दोस्तों AU small finance bank IPO आया था, आया था, ये आईपीओ में भी ज़बरदस्त आपको रिस्पांस मिला था। तो दोस्तों मैं बोल सकता हूँ कि ये आईपीओ जो कि E S A F small finance bank IPO, ये आईपीओ में भी आपको ज़बरदस्त सब्सक्रिप्शन देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों पैसा जरूर तैयार करके रखना, क्योंकि ये जो पांच आईपीओ मैं आपके सामने शेयर किया, ये आईपीओ दोस्तों कभी भी मार्केट के ऊपर लॉन्च हो सकता है। तो दोस्तों और यहाँ पे आपको पैसा कमाने का एक बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटी मिल जाएगा। देखिए E S F I P O का ये फाइनेंशियल पैरामीटर देखिए कितना शानदार ग्रोथ है। देखिए 2017 की फाइनेंशियल ईयर में देखिए जहाँ पे छिहत्तर लाख का प्रॉफिट कमाया था, वहीं पे देखिए फाइनेंशियल ईयर 18 में 26 करोड़ रुपए का प्रॉफिट कमाया। उसके बाद फाइनेंशियल ईयर 19 में देखिए 90 करोड़ का प्रॉफिट, प्रॉफिट ग्रोथ कितना ज़बरदस्त है, सेल्स ग्रोथ देखिए कितना ज़बरदस्त है, देखिए बहुत ज़बरदस्त है। उसके बाद दोस्तों ये जो दिखा रहा है फाइनेंशियल ईयर 19, ये छः महीना का है, सितंबर तक, जून सितंबर क्वार्टर तक टोटल बिरानबे करोड़ का प्रॉफिट कमा लिया। तो कंपनी नॉट आउट ज़बरदस्त है, फंडामेंटली बोलिए टेक्निकली बोलिए बहुत ही ज़बरदस्त है। तो मेरे ख्याल से दोस्तों ये आईपीओ भी मार्केट के ऊपर जरूर धूम मचाएगा। तो दोस्तों ये था कुछ लिस्ट जो कि पांच आईपीओ फरवरी के महीने पे धूम मचाने के लिए आ रहा है। तो दोस्तों आप पैसा जरूर तैयार करके रखना, क्योंकि देखिए आईपीओ में जनरली दस पंद्रह दस बारह दिन के अंदर ही आपको पैसा लगभग डबल या तो फिफ्टी परसेंट फोर्टी परसेंट आपको रिटर्न मिल जाता है। जो लोग को यहाँ पे अलॉटमेंट मिल रहा है उनके लिए मैं बोल रहा हूँ, अगर जिनको नहीं मिल रहा तो IPO तो यहाँ पे खत्म नहीं हो रहा है, लगातार आ रही जा रहा है, तो आप ट्राई करते रहना, एक ना एक IPO में तो आपको जरूर अलॉटमेंट मिल जाएगा। तो दोस्तों हर एक IPO के ऊपर जितने भी मुझे इन्फॉर्मेशन मिलेगा ऑफिशियली मैं आपके साथ वीडियो के थ्रू शेयर कर दूंगा। दोस्तों आप चैनल के साथ जरूर जुड़े रहना, चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना। मिलता है नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।